नमस्कार फ्रेंज चलिए अगली रसीपी शुरू करते हैं देखिए कितनी अच्छी सब्जी बनी है इस तरह से बनाईए देखिए कलरफूल है बहुत ही टेस्टी है तो चलिए पांच बटाटा ले लिए हैं उबला हुआ अलू उबाल करके ले लेंगे देखिए और दही ले लेंगे और बटाटा अलू को छील लेंगे इस तरह से सब अलू अच्छे से हम छील लेंगे जएंगे और वहारी कट्ट दही लेना है खती दही नहीं और चार भाग में आलू काट लेंगे ज़्यादा भड़ा टुकडा नहीं काटेंगे और पानी से अच्छे से निकाल लेंगे और पानी डाल दिये और हम नमक डाल देंगे एक चंबच और उबाल देंगे वस्पूर्ण करके तो तीन सेटी और इधर देके हम दही ले लिये तो उसमें धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर बड़ा चमबच और छोटा इस्पूंद अल्दी डाल देंगे और सम दही में फ्येट करके हम अर रखे देंगे थोड़ा सब देखिए अच्छे से प्यटेंगे और दही हमारी एक दम फ्रेस होनी चाहिए खटी नहीं होनी चाहिए सब्जी खटी लगेगे इसी तरह से हम अच्छे से मिला लेंगे और एक पैन रख देंगे और आयल डालेंगे दो बड़ी चमच डाल देंगे और गरम हो रहा है हमरा आयल चैसे तो हम इसमें जीरा डालेंगे खुर्न देने के लिए तो जीरा डाल दिए थोड़ा तड़कने लगा तो तेज़पत्ता डाल देंगे तो और आदा यानी प्य आज अटा हुआ बारे चापने अधिक या इसी तरह से बनाईए और कादे को ज्यादा नहीं भूनेंगे थोड़ा राहुन तक भूनेंगे और अध्रक लशुम का पेश्ट डालेंगे अध्रक लशुम खा रहे हैं तो डालिये नहीं खा रहे हैं तो इसके प्रभ्ड़ देख इसको भी हम अच्छे से फ्राई करेंगे , इसको मेलाते रहेंगे , अच्छे से भून लेंगे , इसको भून लेजिये और गुन करके अच्छे से तो हम कटा हुआ दो मिर्च और धन्या की पत्ति थोड़ा टाल करके इसको भी भून लेंगे और उबला हुआ देखिए अभी नम इसमें गरम मसाला थोड़ा डाल देंगे इस among बूम में लेंगे अभी अभी उबला हुआ बटाट चोड़िए इसको भी थोड़ा इससा ने लोग है सब्सक्राइब किये हैं तो सब्सक्राइब कर लेजिए और देखिए इसी तरह से यह मिक्स कर देंगे बटाट हमारा पका है स्वाध अंसार नमक दालेंगे और पानी चोड़ेंगे यह तरह से ज्यादा नहीं मिलाएंगे क्योंकि हमारी वह यह से ही पकी है और मसाला भी पग गए है तो हम सरू करते हैं पक्के हो गया रहीआ है इसी तरह से सर्व करते हैं इसी तरह से बनाईए हमारी वीडियो अच्छी लगी लाइप कर दीजिए लेकिन बहुत ही टेस्टी है आप कभी भाजी अगर लागडाउन में नहीं है तो भर में अपनी आलू तो अवलेबल रहता ही है दही भी है तो आप आसानी से सब्जी बना सकते हैं तो इसी तरह से बनाईए वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब करिए थैंक्यू आप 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 झा झालली कर्णों, कास्वी थैंक्ड़ कर्णाब क्लिएक में तो अवले भीर वीमें रहता है प्लो हो आप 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 आपोड़ू नान बहसे कर दाप आप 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 आपके है